ओम स्री गनिशा नमदोश्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोश्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 अपरेल गुरुवार की राशी फल के बारे में कि यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा वेवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे वेवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विध्यारतियों को भी उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिस से उनकी लंबे स समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं ज्यादोस्तों कारे छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कारे इस्थल पर भी अच्छा प् का दिन आपके लिए बहुत अच्छ रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर-परिवार के साथ किसी कारे को करने के प् सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तों साथ साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्य वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करेछित कित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध मनोवल की आवशकता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचेत रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चडाव की स्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तैयार करना चा माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेत्र में भी काम की अदिक्ता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरद्धी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनन्द लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जया दोस्तो प्रेम संभंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथे साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारो में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब केस्तिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाई क्या है दोस्तो आज आप इसुनान आदी से निर्वत्र होने के बाद पूजा घर में हल्दी की माला लटकाएं और भगवान श्री लक्षमी नाराण के मंदिर में जाकर उनको आप लड़ू का भोग लगाएं और अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विश्णो जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश्री हरी विश्णो वस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद